हलो एवरीवन आई वेलकम यू और को स्टाडी पॉइंट, स्टाडी पॉइंट यूटूब शैनल पर आपका बहुत बहुत स्वगत है क्रम वैवस्था, वर्ण माला और घड़ी, कैलेंडर, रक्त संबन परिक्षण यानि की ब्लड रिलेशन, दिसा परिक्षण, घड़ितिये, संक्रियाएं, तर्क एवं आक्ना निर्णियन इन सारे टॉपिक से रिजनिंग में आपसे कोशन पुछे जाएंगे, मंडी परिशत के एक्जाम में तो आज हम लोग जो डिसकस करेंगे, वो कोशन हमारे पर्टिकुलर एक टॉपिक पे बेस होंगे और वो टॉपिक है शब्द आधारित प्रशन, देखें, शब्द आधारित प्रशन से 20 बहुत important कोशन को डिसकस किया जाएगा बेसिक के ये कोशन से बहुत ही simple simple कोशन है, अभी के वाल आपको basic simple कोशन को हिसकस किया जाएगा और धीर धीर जैसे वीडियो जाते जाएंगे question का level भी बढ़ता जाएगा तो आज 20 question को discuss किया जाएगा और वीडियो आपके लिए helpful हो तो इसको like और share जरूर करिएगा और channel पे नई हो तो subscribe भी जरूर करिएगा तो चले discussion start करते हैं आज जो हमारा topic है यह है शब्द आधारित प्रश्ण देखे इसमें कैसे question पूछे जाते हैं इसमें आपको दो शब्द ऐसे दिया जाएंगे जिनका आपस में एक किसी ना किसी तरह का संबंध है उसके बाद आपको तीसरा शब्द दे दिया जाएगा उसके बाद उस तीसरे शब्द का संबंध कैसा होगा वो आपको इन चार option में से पढ़के बताना होता है इस तरह के question मंडी परिश्ट एक्जाम में 5 से 6 पूछे जाएंगे ही जाएंगे तो आज हम बहुत ही basic 20 question को discuss करेंगे तो चले discussion स्टार्ट करते हैं दिया है लोहा धातू oxygen देखे लोहा एक धातू है तो oxygen क्या है तो ये है simple question है इसका अंसर आपको पता होगा ये होगा gas तो option B है हमारा इसमें सही answer इसी तरह जो हमारा question है ये है कार खाना और उतपादन और इसी तरह आपको relation establish करना है दूसरे वाले शब्द में दूसरा दिया है अस्पताल और आपको सही answer बताना है देखे कार खाने में क्या होता है कार खाने में उतपादन होता है इसी तरह आपको बताना है कि अस्पताल में क्या होता है अस्पताल में उपचार होता है option C है हमारा सही answer अगला प्रशन है जीवित मृत यानि कि इसका जस्ट opposite दिया है यानि कि विलोम दिया है उल्टा दिया है तो उसी तरह प्रशन का क्या हो जाएगा उत्तर option B is our correct answer अगला कोशन है बर्फ ठंडा तो भाब क्या होगी देखे बहुत ही सिंपल कोशन है और बर्फ का होगा ठंडा तो भाब क्या होगा भाब का होगा गरम basic कोशन है इसी तरह के कोशन पुछ जाएगे कपास सफेद होता है तो कुईला क्या होता है यह होता है काला option D है हमारा correct answer बहुत है simple simple reasoning में जो यह कोशन पुछ जाएगे आपसे 5-6 इस कोशन को आपको किसी भी हालत में गलत नहीं करना है अगला है पिता, माता पिता तो बहन इसका हो जाएगा आपका भाई बहन या भाई बहन क्या होते हैं यह होते हैं सहोदर यानि कि एक ही मा के पेट से जनमे बच्चे सहोदर ओप्शन B है हमारा सही answer इसका बहुत लोग सोचेंगे कि सब भाई होगा बट भाई नहीं होगा इसका होगा सहोदर next page यह काम करता है page कसने का तो कील का क्या होगा इसको answer होगा इसका हथोड़ा ठीक है प्रशन है रात सितारे तो दिन का क्या होगा यह होगा सूर्य रात में सितारे निकलते हैं और दिन में सूर्य प्रशन है spring spiral ठीक है spring का जो shape होता है वो spiral होता है लगबग ऐसा ठीक है तो उसी तरह चूड़ी का आपको बताना है तो इसका हो जाएगा आपका option बी यानि कि चक्र यानि कि गोल next विमान को चलाता है पाइलेट तो जहाज इसका क्या हो जाएगा इसके होते हैं कप्तान captain option A है हमारा सही answer next school शिक्षक और नियाले में कौन होता है school में होते हैं सिक्षक और नियाले में होंगे आपके वकील option A है हमारा correct answer next है घेंगा आयोडीन यह relation दिया है यानि कि घेंगा हो जाता है आयोडीन की कमी से तो एनीमिया होता है किसकी कमी से यह होता है law यानि कि iron की कमी से तो इसका सही answer हो जाएगा option B next है मेढक उभैचर है ठीक है मेढक आपका उभैचर प्राणी के सम्मूँ में आता है तो छिपकली किस प्राणी के सम्मूँ में आएगा तो यह आता है सरिस्रिप C है मारा सही answer कीट नहीं होगा इसका याद रिखेगा सरिस्रिप reptile पीला होता है नीबू तो बैगनी का क्या होगा बहुत यह असान question है ऐसा ही question पुछे जाएंगे बहुत बड़े question नहीं पुछे जाएंगे reasoning में इस topic से बात करूं तो next question है भौकना यह काम करता है कुट्ता तो चुडिया क्या करती है चुडिया करती है चुँचु next है नयाले में नयाएं होता है और महाविद्याले में क्या होता है यहां होती है सिक्षा मुर्गा पिजणा और खरगोश का क्या होगा यह होगा मांध वर्षा बादल तो उश्मा का क्या होगा यह होगा option B यानि की सूरे option B है हमारा correct answer वर्षा किन की वज़े से होती है बादल की वज़े से उश्मा किस की वज़े से बनता है गर्मी जो की गर्मी कहांस मिलती है sun बगीचे में पौधक पौधे तो पुस्तक का हो जाएगा आपका प्रिस्ट option B है मारा सही answer चिकित सिक का है रोगी तो सिक्षक का क्या होगा ये होगा विद्यार्थी चिक है रोगी कहां जाते हैं चिकित सिक्षक के पास विद्यार्थी कहां सिक्षक करते हैं सिच्षक के पास से तो ये हमने बहुत ही जल्दी 20 questions को discuss कर लिया जैसे जैसे videos आयते जाएंगे questions का level भी बढ़ता जाएगा फिलाल जो हमारा आज का topic था उसमें हमने discuss किया था आपसे शब्द आधारित प्रेश्न बहुत ही जल्द सारे topic के questions को cover किया जाएगा और questions के level भी बढ़ते जाएंगे Thank you so much for watching Thank you